आइए कहानी वाचन के माध्यम से बच्चों में पढ़ने के कौशल को बढ़ाएं। ऐसी कहानियों के लिए सब्सक्राइब करें और हमसे जुड़े रहें। एक बार की बात है, एक बहुत बड़े जंगल में एक चालाक लोमड़ी रहती थी। लोमड़ी को अपनी बुद्धि पर बहुत घमंड था। एक दिन वो बहुत भूखी थी और भोजन की तलाश में पूरे जंगल में भटक रही थी। वो इतनी भूखी थी कि वो चल भी नहीं पा रही थी। अचानक उसने घर की छत पर एक मुर्गे को देखा। लोमड़ी मुर्गे को देखकर लार टपकाने लगी और हवा में महल बनाने लगी। उसने मुर्गे को खाने की सोची। लोमड़ी ने योजना बनाई कि वो मुर्गे को जमीन पर लाएगी और फिर वो उसे खा जाएगी। लोमड़ी ने मुर्गे की दोस्त होने का नाटक किया। अरे मेरे प्यारे दोस्त मुर्गे, मैं तुम्हें बहुत दिनों बाद देख रही हूँ। लगता है तुम्हारा वजन कुछ कम हो गया है और तुम बहुत कमजोर हो गए हो। नीचे आओ और मुझे तुम्हारी नब्ज गिनने दो, देखूं कि क्या गड़बड़ है। चालाक लोमड़ी ने कहा। तुम सही हो मेरी प्रिय मित्र लोमड़ी। मैं बहुत थका हुआ और कमजोर महसूस कर रहा हूँ। मैं छत से नीचे भी नहीं आ सकता। चतुर मुर्गे ने उत्तर दिया। लोमड़ी को एहसास हुआ कि मुर्गा उससे बहुत अधिक चालाक था। लोमड़ी पूरी तरह से लज्जित हुई और जितनी तेजी से भाग सकती थी, भाग गई। मुर्गा जोर जोर से हंसने लगा।